Hello friends, welcome to my YouTube channel right to education. मैं हूं अमरजीत। तो फ्रेंड्स, यहां पर हम बात करने वाले हैं MPTET के लिए, अर्थात मध्य प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा, जो कि वर्ग तीन, अर्थात वर्ग तीन में जो है वो प्राइमरी टीचर अर्थात PRT जो हैं वो आते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो है जिन्होंने फॉर्म नहीं भरा था या फिर ए, जो भी कारण हो, तो उनके लिए जो है कि अभी जो है फिर से फॉर्म भरने का जो है वो आपको देखने को मिलेगा। तो इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। और यहाँ पर बताना चाहूँगा कि जो MPTET है अर्थात PRT का जो है, इसमें अदर स्टेट वाले भी फॉर्म भर सकते हैं। और यहाँ पे सबसे बड़ी बात यह है कि जैसे जो यूपी के होते हैं वो यूपी के लोग यही सोचते हैं कि मतलब जैसे ए, क्या है कि MPTET है तो MPTET सिर्फ जो है वो एक शिक्षक पात्रता परीक्षा है। तो देखिए, बिल्कुल शिक्षक पात्रता परीक्षा नहीं है, बल्कि MPTET के बेस पर ही, अर्थात जो आपका MPTET एग्जाम देंगे उसमें जो मेरिट बनेगा, उस मेरिट में जब आप आएंगे तो वो जो है आपको फाइनल सिलेक्शन जो है वो आपको दे दिया जाएगा। अर्थात MPTET के बाद जो है आपको कोई एग्जाम जो है वो नहीं देना पड़ता है। तो यहाँ से आप मतलब ये भी समझ सकते हैं कि जो MPTET होता है वो एक तरीके से सुपर टेट मतलब यस टेट जैसे इस तरीके का एग्जाम होता है, जैसे रीट होता है और अदर स्टेट में जो है वो TET के एग्जाम के बेस पर ही जो है वो आपको ज्वाइनिंग अर्थात गवर्नमेंट सर्विस जो है वो टीचिंग का जो है वो दे देते हैं। तो इसके बारे में हम थोड़ा सा डिटेल्स देखेंगे और जो कोई भी फॉर्म भरना चाहता है वो फिर से जो है वो फॉर्म भर सकता है। उसके बारे में भी हम डेट बताएंगे कब से कब तक आप फॉर्म भर सकते हैं, बाकी करेक्शन कब कर सकते हैं और एग्जाम डेट जो है वो कब है आपका, और इसका syllabus जो है वो क्या है, syllabus UPTET, CTET या फिर रीट, इसके अलावा चेंज है कि इसमें क्या है, उसके बारे में जो है हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए हम यहाँ पर देखते हैं। आज जो है वो आपका तीस नवंबर है और तीस नवंबर का जो कि एक न्यू ये जो है वो न्यूज़ है और हर एक चैनल जो है वो आप शेयर कर दिए होंगे, आप किसी भी ग्रुप में जुड़े होंगे तो आपको पता चल गया होगा, यदि नहीं जुड़े हैं तो हमारे द्वारा जो है वो शेयर कर दिया जा रहा है। तो यहाँ पे जो है ये है कि जो मध्य प्रदेश की गवर्नमेंट वेबसाइट है वहाँ से आप, आप जो है फॉर्म ऑनलाइन कर सकते हैं। बाकी सरकारी रिजल्ट पर भी जो है इसका अपडेट कुछ दिन के बाद जो है ऑनलाइन स्टार्ट होगा तो आ जाएगा। इसकी ऑफिशियल वेबसाइट जो है वो है W W W dot P E B dot M P dot G O V dot in जो है ये जो है ये ऑफिशियल वेबसाइट है। हालांकि इससे क्या मतलब जब फॉर्म ऑनलाइन होगा तो पूरा डिटेल्स जो है वो आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे जो है ये दिया हुआ है विज्ञापन। दरअसल क्या है कि इसका एग्जाम होने वाला था और ये जो फॉर्म था यहाँ पे देख सकते हैं कि माध्यम से पूर्व माह में जनवरी फरवरी 2020 में उक्त परीक्षा हेतु ऑनलाइन आवेदन पत्र भरवाए गए थे। अर्थात पहले ही फॉर्म जो है वो भरवा दिया गया था, जिसकी परीक्षा मा जो है वो मार्च 2022 में प्रस्तावित की गई थी। पहले भी परीक्षा प्रस्तावित की गई थी, लेकिन कोविड के कारण जो है वो डिले होता गया और डिले होते होते आज जो है ये कंडीशन हो गया। मध्य प्रदेश शासन जनजातीय कार्य विभाग से प्राप्त प्रस्ताव अनुसार उनके विभाग के रिक्त प्राथमिक शिक्षक पदों हेतु यहाँ पर दिया हुआ है कि प्राथमिक शिक्षक पदों हेतु पात्रता परीक्षा का आयोजन किया जाना है, जिसके परिप्रेक्ष्य में मध्य प्रदेश शासन स्कूल शिक्षा विभाग के अंतर्गत प्राथमिक शिक्षा के लिए पात्रता परीक्षा 2020 के अनुक्रम में दोनों विभागों मध्य प्रदेश शासन स्कूल एवं मध्य प्रदेश शासन जनजाति विभाग और यहाँ पर देख सकते हैं कार्यालय संयुक्त पात्रता परीक्षा 2020 के जो है 2020 के लिए केवल नवीन आवेदकों के लिए, अर्थात जिन्होंने आवेदन नहीं किया है, अर्थात जो नया आवेदन करना चाहते हैं उनके लिए पीईबी जो कि हम ऊपर दिखा दिए थे, मध्य प्रदेश की ऑफिशियल गवर्नमेंट वेबसाइट है, जहां से आप टीचिंग के लिए फॉर्म अप्लाई कर, ऑनलाइन करेंगे, या फिर मध्य प्रदेश की जो भी गवर्नमेंट जो भी फॉर्म एग्जाम डेट परीक्षा वगैरह ऑनलाइन करने का आता है तो वो जो है वो ऑफिशियल वेबसाइट की बात किया जा रहा है। आधिकारिक वेबसाइट यहाँ पर देख सकते हैं ये दिया हुआ है कि माध्यम से चौदह बारह दो हज़ार इक्कीस से अट्ठाईस बारह दो हज़ार इक्कीस तक आमंत्रित जो है आप कर सकते हैं। अर्थात आप जो है आज तीस नवंबर है, इसके बाद आपका दिसंबर स्टार्ट हो जाएगा, तो आप चौदह दिसंबर से जो है आप अट्ठाईस दिसंबर तक जो है वो आप ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं। जिन्होंने फॉर्म भर दिया है उनको फिर से जो है फॉर्म नहीं भरना है। बाकी संशोधन यदि आप कुछ करना चाहते हैं, जिन्होंने पहले भी फॉर्म भर दिया था और जो संशोधन करना चाहते हैं, जो अभी मतलब जैसे फॉर्म भरेंगे कुछ मिस्टेक होगा, जैसे सीटेट में फॉर्म में करेक्शन डेट जो है वो आता है, तो आप दो एक दो हज़ार बाईस तक अर्थात दो जनवरी दो हज़ार बाईस तक आप जो है वो करेक्शन फॉर्म में कर सकते हैं। तो ये जो था हमने आपको बता दिया कि आप जो है फॉर्म कब से भरेंगे। आपको फॉर्म भरना है चौदह बारह दो हज़ार इक्कीस अर्थात चौदह दिसंबर से आपको फॉर्म भरना है और लास्ट डेट जो है वो अट्ठाईस दिसंबर है। तो जो कोई भी फॉर्म भरना चाहता है वो बिल्कुल फॉर्म भर सकता है। और इसकी क्वालिफिकेशन की बात हम करते हैं तो देखिए यूपी टीईटी अर्थात यूपी सुपर टेट जैसे इसमें क्वालिफिकेशन नहीं मांगता है, इसमें सिर्फ आप ट्वेल्थ पास हो, फिर उसके बाद डीएलएड हो, वो जो है इसका क्वालिफिकेशन है। तो जो कोई भी ट्वेल्थ के बाद ही डीएलएड किया हो वो जो है आसानी से फॉर्म भर सकता है। और यहाँ पर जो एन आई सी डीएलएड है उनके लिए काफ़ी बहुत ही ज़्यादा जो है वो एक सुनहरा मौका है, क्योंकि एन आई डीएलएड वाले बहुत सारे ऐसे हैं जिनका ट्वेल्थ हो ग्रेजुएशन नहीं हो, बाकी ग्रेजुएशन है तो उससे कोई समस्या नहीं है, ऐसा नहीं है कि आपको नहीं भरने दिया जाएगा। बाकी आप ट्वेल्थ के बाद डीएलएड किए हों, डिप्लोमा किए हों तो आप जो है फॉर्म भर सकते हैं। बाकी बीएड वालों के लिए क्या होगा और जो कुछ भी होगा ये जब आपका फॉर्म खुलेगा तो उस टाइम पे हम डिस्कस कर लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, पहले डिस्कस करना जो है अच्छा नहीं है। बाकी जो कुछ भी आता है वो जो है हम आपको शेयर कर देंगे। तो फिर यहाँ पर हम दे, आगे देखेंगे कि आगे जो है आपके बारे में वही बताया गया है कि जो जिन्होंने फॉर्म भर दिया है उनको पुनः फॉर्म भरने की आवश्यकता नहीं है, उनका जो है मतलब आपका प्रवेश पत्र आएगा, परीक्षा जो है वो दे सकते हैं। बाकी जो है ये अपडेट है। बाकी इसके syllabus के बारे में बात करें तो syllabus जो है हम ये जो टेलीग्राम चैनल है यहाँ पर जो है इसका syllabus पूरा जो है वो डिटेल में syllabus जो है हम शेयर कर दिए हैं। और टेलीग्राम का लिंक जो है जो यूट्यूब का कमेंट बॉक्स होता है वहाँ पर जो है कमेंट में आपको टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं और आपको जो है वो पीडीएफ मिल जाएगा, तो वहाँ से आप syllabus जो है वो देख सकते हैं। बाकी सरकारी रिजल्ट जो पहले जो ऑनलाइन हो रहा था तो आप डालेंगे कि MPTET तो ऑटोमेटिक वो आ जाएगा MPTET 2020 का, तो वहाँ से भी आप syllabus डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी आसानी के लिए हमने टेलीग्राम आपको बता ही दिया कि टेलीग्राम से आप जो है syllabus डाउनलोड कर सकते हैं और जो कोई भी अपडेट होता है बिल्कुल हम शेयर कर देंगे। बाकी जब फॉर्म ऑनलाइन होगा अर्थात चौदह दिसंबर से, तो चौदह दिसंबर से जो कोई भी और डिटेल्स आता है, जैसे कुछ नोटिफिकेशन होते हैं गवर्नमेंट के, जियो होते हैं, तो उसमें पूरा क्लियर जो है वो दिया रहता है कि क्या क्या गवर्नमेंट चेंज कर रही है। क्योंकि इसके पहले भी इसका विज्ञापन ले लिया गया था, अर्थात फॉर्म भरा लिया गया था। अब जो है बहुत सारे लोग दो साल से परीक्षा का एग्जाम का जो है वो वेट कर रहे थे, तो उनको कहीं ना कहीं निराशा मिलेगा कि अब जो है फॉर्म भरने की संख्या जो है, टोटल कैंडिडेट्स की संख्या जो है वो और ज़्यादा अधिक होगी, और और ज़्यादा का मतलब बहुत ज़्यादा अधिक हो जाएगा, थोड़ा बहुत चेंज नहीं होगा, बहुत ही ज़्यादा एकाएक परिवर्तन जो है वो होगा। बाकी गवर्नमेंट को एग्जाम कराना है वो जिस तरीके से कराए, बाकी उसमें क्या है, बाकी जो कैंडिडेट्स हैं, जो स्टूडेंट हैं, उनको तो एग्ज़ाम जो है वो देना ही दे देना ही है। तो ये जो था MPTET के लिए था कि जो फॉर्म है आप भर सकते हैं जिन्होंने फॉर्म नहीं भर पाया था। बाकी चौदह दिसंबर से आपको अट्ठाईस दिसंबर तक फॉर्म भरना है और जो कोई भी डिटेल्स आता है हम बिल्कुल शेयर कर देंगे। तो आप टेलीग्राम पे जुड़े रहेंगे तो आपको अपडेट भी मिल जाएगा। बाकी फेसबुक ग्रुप, व्हाट्सअप ग्रुप, बहुत सारे ग्रुप हैं जहाँ पे बहुत मेरे अलावा भी बहुत सारे लोग जो हैं वो शेयर कर देते हैं। तो फ्रेंड्स ये जो था अपडेट था। यदि आप मेरे channel right to education Sonbhadra को नहीं सब्सक्राइब किए तो बिल्कुल कर लीजिएगा। जो कोई भी अपडेट होता है और रियल जो है, ऐसा भी नहीं है कि आपको फेक न्यूज़ जो है वो शेयर किया जाता है, और न्यूज़ जो है जो कुछ भी आता है बिल्कुल सत्यता के साथ जांच करने के बाद ही जो है वो चैनल पे शेयर किया जाता है। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, all the best, thank you for listening, God bless you all, thank you.